गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो में। आ, पिछली वीडियो में हमने रहीम के जीवन के बारे में जाना कि रहीम कैसे थे, रहीम किस किन विषयों पर लिखते थे, रहीम किसके दरबारी कवि थे, रहीम कितने इंपॉर्टेंट थे और कितने लोकप्रिय थे, ये सारी बात जाना हमने। आज हम उनके दोहों के बारे में पढ़ेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला दोहा है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ पर ही जाए। तो पहले दोहे में हम पहले शब्दों का अर्थ समझ लेते हैं। रहीमन यानी रहीम ने खुद को कहा है, रहीम है उसका अर्थ। धागा यानी सूता जो होता है ना, थ्रेड, वो। प्रेम मतलब सब समझ रहे हो का। मत तोड़ो चटकाए, मत मतलब नहीं, तोड़ो मतलब तोड़ना, चटकाए यानी झटके से, झटका देकर तोड़ना। फिर कहते हैं टूटे से फिर ना मिले, टूटे यानी टूट जाना, और टूटने के बाद फिर ना मिले, फिर नहीं मिलता, मिले गांठ परी जाए, मिले यानी फिर अगर मिल भी जाता है तो गांठ, गांठ यानी जब हम एक सूता तोड़ देते हैं, धागा तोड़ देते हैं और फिर उसको जोड़ते हैं तो उसमें एक गांठ पड़ जाती है, तो वो गांठ, ठीक है। परी जाए यानी परी का मतलब पड़ जा, पड़ना और जाना का मतलब जाना, जैसे परी जाए यानी पड़ जाना, पड़ जाता है जब एक धागे को तोड़कर वापस जोड़ते हैं तो जो गांठ पड़ती है उसकी बात कह रहे हैं। तो इन दोनों लाइन का मतलब ये है कि रहीम ये कहना चाहते हैं कि हमारा जो प्रेमपूर्ण संबंध होता है, हमारा जो किसी के साथ अच्छा जो संबंध होता है, वो बिल्कुल धागे की तरह होता है, वो बिल्कुल सूते की तरह होता है, ठीक है। जिस प्रकार आप धागा को तोड़ देते हैं और फिर उसको जोड़ते हैं तो वो बिल्कुल पहले की तरह नहीं हो पाता है, उसमें एक गांठ पड़ जाती है। ठीक उसी प्रकार हम अगर किसी के साथ अपना संबंध खराब कर लेते हैं, किसी से अपना संबंध तोड़ लेते हैं, तो फिर हम उससे दोस्ती तो नहीं कर पाते। और अगर मान लीजिए आप किसी तरह से वापस दोस्ती कर भी लेते हैं, आप भी लेते हैं, तो उसमें एक हमेशा मन में एक शंका का भाव रह जाता है, यानी वो एक मन में एक गांठ पड़ जाती है कि हाँ उसने मेरे साथ ऐसा किया था, क्या गारंटी है कि अगली बार वो नहीं करेगा। यानी रहीम ये कहना चाहते हैं कि हमें अपने संबंधों को कभी भी खराब नहीं करना चाहिए, हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि हमारा संबंध किसी से खराब ना हो, क्योंकि अगर खराब हो जाता है तो ठीक उसी तरह गांठ पड़ जाती है। जिस प्रकार एक धागे को तोड़ देने के बाद उसको जोड़ने पर गांठ पड़ती है, ठीक उसी प्रकार किसी से संबंध अगर हमारा खराब हो जाता है तो वापस उस संबंध को अच्छा करने में भी हमें वही परेशानी होती है। पहली बात तो संबंध हो नहीं पाता, और कभी अगर संबंध बना भी लेते हैं तो मन में वही विश्वास, पहले वाली विश्वास नहीं बना पाते और मन में हमेशा एक शंका रह जाता है। तो यह है पहले दोहे का अर्थ। अब हम आगे बढ़ेंगे दूसरे दोहे की ओर। दूसरे दोहे में रहीम लिखते हैं, रहीमन निज मन की बिथा मन ही राखो गोए, सुनी अठिलई है लोग सब, बाटी न लई है कोई। दूसरे दोहे में शब्दों का अर्थ है रहीमन, रहीम खुद को कह रहे हैं, निज यानी खुद, मन की बिथा, बिथा यानी दुख, मन की बिथा। कहते हैं कि खुद रहीम कहते हैं कि हमें अपने मन का जो दुख है, मन का जो दर्द है, उसे मन ही रखो गोए, उसे मन में ही रखना चाहिए, ठीक है, यानी उसे किसी से कहना नहीं चाहिए। सुनी अठिलई है लोग सब, सुनी यानी सुनकर, अठिलई है यानी मजाक उड़ाना, लोग सब, सारे लोग जब वो सुनेंगे तो उसका मजाक उड़ाएंगे। बाटी न लई है कोई, और आपके दुख को कोई बांटेगा नहीं, बल्कि आपके दुख को जानने के बाद उसका सभी मजाक उड़ाएंगे। बांटी यानी बांटना, न लय हैं, लय हैं मतलब लेंगे, कोई मतलब कोई भी। तो इस दोहे का अर्थ ये हुआ कि रहीम हमें यह समझाना चाहते हैं, रहीम हमसे ये कहना चाहते हैं कि अगर हमारे जीवन में कोई दुख है, हमारे मन में कोई दुख है, तो उसे अपने पास ही रखना चाहिए, यानी अपनी समस्याओं का समाधान खुद ही करना चाहिए, अपने प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन खुद ही करना चाहिए, उसे किसी से बताना नहीं चाहिए। आप अगर किसी को बताएंगे तो वो सुनकर लोग आपको हेल्प नहीं करेंगे, आपकी समस्याओं का समाधान नहीं ढूंढेंगे, बल्कि उसका मजाक उड़ाएंगे। कई बार हम देखते हैं, हम दोस्तों से बात करते हैं, हम उसे अपना अच्छा दोस्त मानते हैं, उसे अपने जीवन की समस्याओं को बता देते हैं और फिर वह जाकर दूसरे के साथ वही बातें शेयर करके मजाक उड़ाता है कि देखो उसके जीवन में ये सारी चीज़ें चल रही है, पता नहीं कैसे क्या कर रहा है। तो यही बात रहीम हमें समझाना चाहते हैं कि हमें अपनी समस्याओं का समाधान खुद ही करना चाहिए, उसे किसी से बताना नहीं चाहिए, क्योंकि आजकल के लोग उसे जानने के बाद कोई उसका समाधान तो नहीं करता, बदले में भले उसका मजाक जरूर उड़ाते हैं। तो ये है दूसरे दोहे का अर्थ। अब हम आगे बढ़ेंगे तीसरे दोहे की ओर। तीसरे दोहे में रहीम लिखते हैं, एके साधे सब सधे, सब साधे सब जाए, रहीमन मूल ही सींचिबो, फूले फले अघाए। सबसे पहले इनमें शब्दों का अर्थ जान लेते हैं हम। एके यानी एक, साधे यानी साधना, सब सधे यानी सबका सध जाना, सब कुछ हो जाना, सब साधे सब जाए यानी सब जब सध जाता है तो सब नष्ट हो जाता है, सब सधे यानी सब सध गया, और सब जाए यानी सब चले जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। जाएगा मतलब नष्ट हो जाना। रहीमन मूल ही सींचीबो, इसमें रहीमन रहीम खुद को कह रहे हैं, मूल ही यानी जड़ को, सींचीबो यानी सींचना, फूले फूलों से, फले यानी फलों से, अघाय यानी तृप्त हो जाना। अघाय का मतलब तृप्त हो जाना, पेट भर जाना जिसको कहते हैं, तृप्त हो जाना। तो इस दोहे का अर्थ यह होता है कि कवि कहते हैं कि एक मुख्य कार्य करने से यानी एक मेन काम को कर लेने से उससे संबंधित सारे काम अपने आप हो जाते हैं।
जिस प्रकार एक ईश्वर को पा लेने से, एक परमात्मा को पा लेने से हमारे जीवन के सारे जो दुख है, सारी जो चीजें हैं, सारे जो सुख है, दुख सारे मिट जाते हैं और सारे सुख हमें मिल जाते हैं। यानी रहीम ये कह रहे हैं कि हमें जीवन में अलग अलग ईश्वर में विश्वास न करके बोले हमें एक ही ईश्वर में विश्वास करना चाहिए और उसे पाने की चेष्टा करनी चाहिए। और जब हम उसे अगर पा लेते हैं तो हमारे जीवन में सारे सुख आ जाते हैं और सारे दुख चले जाते हैं। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार हम एक पेड़ के जड़ में जब पानी डालते हैं तो केवल जड़ में पानी डालते हैं, लेकिन उसके नए नए डालियाँ निकल आते हैं, नए पत्ते निकलते हैं, नए फूल आ जाते हैं, नए फल आ जाते हैं। हम उसके लिए अलग अलग जगहों पर पानी नहीं डालते, बल्कि केवल जड़ में पानी डालते हैं, लेकिन पूरा पेड़ जो होता है हरा भरा हो जाता है, फल फूल लग जाते हैं और वो खुशहाल हो जाता है। ठीक उसी प्रकार हमें भी अपने जीवन में एक ईश्वर को पाने की चेष्टा करनी चाहिए और उनके पाने से ही, उनकी प्राप्ति हो जाने से ही हमें हमारे जीवन में सब कुछ प्राप्त हो जाएगा, सारे सुख की प्राप्ति हमें हो जाएगी। यानी रहीम हमें यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें अलग अलग भगवान के नाम पर यहाँ वहाँ भटकना नहीं चाहिए, बल्कि हमें किसी एक ईश्वर में विश्वास करना चाहिए और उन्हीं को पाने के लिए सारे जतन, सारे काम, सारी सेवा करनी चाहिए और उनके मिलने से ही हमारे जीवन में सारे सुख प्राप्त हो जाएंगे। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार एक पेड़ के जड़ में पानी देने से पूरा पेड़ हरा भरा होता है, पूरे पेड़ में फल फूल लग जाते हैं, तो इसी प्रकार हमें भी अपने जीवन में एक ही ईश्वर में विश्वास करके उन्हें पाने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये रहा इस दोहे का अर्थ। अब हम अगले दोहे की ओर आगे बढ़ेंगे। अगला दोहा है, चित्रकूट में रमी रहे रहीमन अवध नरेश, जा पर विपदा पड़त है सो आवत यह देश। इस दोहे में सारे शब्दों का अर्थ यह है, जैसे रमी रहे यानी रम गए, यानी वहीं लीन हो गए, ठीक है। अवध नरेश, अवध नरेश का अर्थ होता है अयोध्या के राजा राम, अवध नरेश राम को भी कहा जाता है। जा पर यानी जिस पर, विपदा यानी विपत्ति, समस्या, पड़त है यानी पड़ता है, जिसको दुख आता है जिसके जीवन में, सो मतलब वह, आवत आता है, यह देश यानी इस देश में आता है, इस प्रदेश में आता है, इस क्षेत्र में आता है, ठीक है। ये शब्दों का अर्थ है। अब इस दोहे का अर्थ क्या है? तो दोहे का अर्थ यह है कि रहीम दास जी कहते हैं कि अवध के राजा जो श्री राम हैं वो वनवास जब गए थे तो वो चित्रकूट में आकर बसे थे। ये सबको पता है कि जब राम चौदह साल के लिए वनवास में जाते हैं तो जंगल में जाने के बाद चित्रकूट नाम का जो जंगल है, जो वन है, वहाँ वो रहते हैं, अपनी कुटिया बनाकर रहते हैं। तो वहाँ वो रुके थे।
वहाँ की जो सुंदरता है, वहाँ की जो प्राकृतिक सुंदरता है, वो में उन्होंने उनका मन को मोह लिया, यानी उन, वो राम वहाँ क्यों बस गए, वहाँ की सुंदरता को देखकर वहाँ उनके रहने का मन किया और वहीं रह गए, यानी वहीं लीन हो गए, वहीं रम गए। ठीक है, चित्रकूट की सुंदरता को देखकर राम वहीं लीन हो गए। अब जिस पर विपत्ति आती है वही यहाँ शांति पाने के लिए चला आता है। और अब जो हम चित्रकूट जो हमारे लिए अब तीर्थ स्थल है, तो हम कब जाते हैं तीर्थ स्थल? जब हमारे जीवन में दुख आता है, जब विपत्ति आती है, तभी तो हम भगवान के पास जाते हैं। तो हमारे जो समाज के लोग या हमारे ही घर के लोग जो चित्रकूट जाते हैं, तो रहीम ये कहना चाह रहे हैं कि चित्रकूट की जो सुंदरता है उसको देखकर राम वहाँ बस गए, राम वहीं लीन हो गए। और अब जिसके जीवन में विपत्ति आती है, जिसके समस-, जीवन में समस्या आता है, वह भी वहीं जाना चाहता है, ताकि वहाँ जाकर जहाँ राम को शांति मिली थी वहाँ हमें भी शांति मिल जाएगी, ऐसा सोचकर वे वहाँ चले आते हैं। इस दुख निवारक स्थान पर आकर सारे दुख मिट जाते हैं। रहीम कह रहे हैं कि ये जो स्थान है, जहाँ जो जिस स्थान ने राम का मन मोह लिया, तो वहाँ आने के बाद हम जैसे सामान्य लोगों का तो सारे दुख भी मिट जाएगा। तो ये है इस दोहे का अर्थ। अब हम आगे बढ़ेंगे अगले दोहे की ओर। अगला दोहा इस कुछ इस प्रकार है। दीर्घ दोहा अर्थ के आखर थोरे आही, ज्यों रहीम नटकुंडली समेटी कूदी चढ़ी जाही। तो इस दोहे में प्रयुक्त शब्दों का अर्थ कुछ इस प्रकार है। दीर्घ का अर्थ है लंबा, अर्थ का अर्थ है अर्थ, आखर का अर्थ है अक्षर, थोड़े का अर्थ है थोड़ा सा, ज्यों का अर्थ है जैसे, नट का अर्थ है कलाकार, कुंडली का अर्थ है घेरा, समीटी का अर्थ है सिकुड़कर। ठीक है, कूदी चढ़ी जाही का अर्थ है कूदी यानी कूदना, चढ़ी यानी चढ़ना और जाही मतलब जाना। ठीक है, कूद कर चढ़ जाना, इसका यही अर्थ निकलता है। तो अब इस दोहे का अर्थ क्या निकलता है? इस दोहे का अर्थ है कि रहीम दास जी दोहे की विशेषता बताते हुए कहते हैं इसमें कि दोहा छंद में अक्षर तो बहुत कम होता है। अब हम रहीम के दोहे पढ़ रहे हैं तो दोहे के बारे में आप थोड़ी बहुत बातें जानते होंगे कि दोहा दो लाइन का होता है और उसमें नियम होता है। आप देखेंगे जितने दोहे हैं उसमें देखिए अभी हम जितने पढ़ रहे हैं उसमें दो दो लाइन है, ठीक है, और दोनों लाइन के बीच में एक एक कोमा है। तो एक नियम है पूरी उसकी, जिसमें तेरह ग्यारह ग्यारह तेरह एक नियम होता है जिसमें मात्राएं काउंट करेंगे आप तो दोनों लाइन में पहले सेक्शन में तेरह, दूसरे सेक्शन में ग्यारह और निचले वाले में पहले सेक्शन में ग्यारह और दूसरे वाले सेक्शन में तेरह, यानी हर लाइन में चौबीस मात्रा यूज होंगी और दोहे में दो ही लाइन होते हैं। तो देखने में ये बहुत छोटे हैं, देखिए दो दो लाइन में है, इतनी बड़ी बड़ी बातें रहीम कह रहे हैं लेकिन सब दो ही लाइन में कह दे रहे हैं। तो इसी के लिए वो कह रहे हैं कि दोहा क्या होता है, दोहा जो छंद है, दोहा जो जिस टाइप से लिखा जाता है वो दोहा में अक्षर बहुत कम होते हैं।
आखर थोड़े आई, ठीक है, परंतु उन शब्दों के अर्थ बड़े गहरे और दीर्घ होते हैं। तो यहाँ जो लिखा गया दीर्घ दोहा अर्थ के आखर थोड़े आए, यानी दोहे का जो, दोहे में शब्द बहुत कम होते हैं लेकिन उसका जो अर्थ है वो बहुत गहरा होता है, बहुत बड़ा अर्थ होता है। जैसे कुशल बाजीगर अपने शरीर को समेटकर बड़ी कुशलता से तंग मुंह वाली कुंडली के बीच से निकल जाता है, उसी प्रकार छोटे छोटे शब्दों में रचित दोहा एक गंभीर अर्थ की अभिव्यंजना करता है। ठीक है, तो कह रहे हैं कि ये दूसरी लाइन में जो अर्थ है, ज्यों रहीम नट कुंडली समीटी कूदी चढ़ी जाए, कह रहे हैं कि जिस प्रकार नाटक में जो एक कुशल बाजीगर होता है, एक जो नाटक में देखते हो ना, सर्कस में देखते हो, एक व्यक्ति अपने पूरे बॉडी को इस तरह से उस तरह मोड़ लेता है, ऐसा लगता है जैसे उसके शरीर में कोई हड्डी ही नहीं है। तो वही कह रहे हैं कि एक कुशल बाजीगर जो होता है, एक जो सर्कस में जो काम करने वाला आदमी होता है, वो क्या करता है, जिस प्रकार एक छोटी सी जगह में कुंडली बनाकर सांप जैसे बैठता है, देखते हो गोल गोल करके अपनी बॉडी को बैठता है, तो उसको कुंडली कहते हैं। यानी एक छोटी सी जगह से एक कुशल बाजीगर जिस प्रकार अपने पूरे शरीर को निकाल लेता है, जहां से एक सामान्य आदमी का ऐसा कर पाना संभव नहीं होता है, ठीक उसी प्रकार दोहा भी जो है वो दिखने में बहुत छोटा होता है, उसमें शब्द बहुत छोट कम होते हैं, लेकिन उसका जो अर्थ है वो बहुत गहरा होता है। तो रहीम ये समझाना चाह रहे हैं कि जिस प्रकार एक कुशल बाजीगर ही, एक कुशल बाजीगर ही केवल एक छोटी सी जगह से अपने शरीर को किसी तरह से कुंडली बनाकर वहां से निकल पाता है, ठीक उसी प्रकार दोहा भी जो है वो आसान काम नहीं है, वो बहुत कुशलता का काम है। जो कुशल हैं वही ऐसा दोहा लिख पाएंगे जिसमें शब्द बहुत कम होते हैं लेकिन उसके अर्थ बहुत गहरे होते हैं। तो यह है इस दोहे का अर्थ। अब हम अगले दोहे की ओर आगे बढ़ेंगे। अगला दोहा कुछ इस प्रकार है। धनी रहीम जलपंक को लघु जिया पियत अघाए, उदधि बड़ाई कौन है जगत पियास हो जाए। अब रहीम अगले दोहे में कुछ कह रहे हैं, उससे पहले हम उनके शब्दों का अर्थ जान लेंगे। धनी यानी धन्य है, महान जिसको कहते हैं ना, धन्य है। पंक यानी कीचड़, लघु जिया यानी छोटे जो जीवित प्राणी होते हैं ना उनके बारे में कह रहे हैं, लघु जिया यानी छोटा जीव, पियत यानी पीकर, अघाय यानी तृप्त होना, संतुष्ट होना। ठीक है, हम जैसे भूख लगती है खाना खाने के बाद जो हमें आनंद मिलता है उसको कहते हैं तृप्ति होना, संतुष्ट हो जाना। उदधि यानी समुद्र, समुद्र को उदधि कहते हैं। ठीक है, बड़ाई यानी महानता, उनकी बड़ाई कौन करेगा, बड़ाई हम किसी करते हैं, जो महान आदमी होता है, जो अच्छी चीजें होती है उसी की बड़ाई करते हैं, तो बड़ाई यानी महानता।
कौन है समझ गए? जगत पियासो जाए, जगत यानी संसार, पियासो यानी प्यासा, जाए यानी प्यासा ही रह जाए, ठीक है। तो इस दोहे का अर्थ यह हुआ कि रहीम कह रहे हैं कि धनी रहीम जल पंक को लघु जिया पियत घाय। कहते हैं कि जो कीचड़ वाला जो पानी होता है ना, वो धन्य है एक समुद्र की तुलना में। समुद्र में जितना इतना ज्यादा पानी होता है उसकी तुलना में रहीम कह रहे हैं कि एक जो कीचड़ में जो थोड़ा बहुत पानी जमा होता है, जैसे बारिश होती है तो रास्ते पे कीचड़ जमा होता है, उसमें थोड़ा बहुत पानी होता है, जिसको देखते हो कभी कोई कुत्ता पी रहा होता है, कभी कोई चिड़िया वहां से पानी पी रही होती है। तो उसी सिचुएशन के बारे में वो कह रहे हैं कि एक कीचड़ युक्त पानी को भी वो धन्य मान रहे हैं उस सागर की तुलना में, कि जिसको पीकर कम से कम एक जीव अपना, एक छोटा सा जीव अपना प्राण तो बचा पा रहा है, वो अपने आप को संतुष्ट तो कर पा रहा है। लेकिन उदधी बड़ाई कौन है, जगत पियास हो जाए। लेकिन उस समुद्र की कौन बड़ाई करेगा, उस समुद्र की महानता कैसे है, वो कैसे एक समुद्र महान है जो किसी की प्यास तक नहीं बुझा पाता है, जिससे उस जिसके होते हुए भी पूरा संसार प्यास से मर जाता है। आप समझ रहे हैं बात को कि क्या होता है, आपको प्यास लगेगी तो आप थोड़ा सा पानी जहाँ है वहां से जाकर आप पानी पी सकते हैं, लेकिन आपको अगर प्यास लगे और आपको कह दे कि सामने समुद्र है जाके पी लो, तो क्या आप पी पाएंगे? नहीं पाएंगे। वहां इतना ज्यादा पानी है कि आप वहां जाएंगे तो पानी नहीं पिएंगे, बल्कि आप उसमें डूबकर मर सकते हैं। लेकिन थोड़ी सी पानी जहां पर है वो भी आपके काम आ जाए तो आपके लिए इंपॉर्टेंट कौन है, वो थोड़ा सा पानी है या समुद्र है? ऑब्वियसली आपसे जिससे आपका काम पूरा हो जाए वही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। तो रहीम भी यही बता रहे हैं कि एक समुद्र की तुलना में, यानी इस बड़े लोगों की तुलना में एक छोटा सा व्यक्ति भी अच्छा है, एक जल पंखयुक्त जल भी सही है जो कम से कम एक छोटे से जीव का प्राण तो बचा रहा पा रहा है, उनको संतुष्टि तो दे रहा है। लेकिन उस समुद्र का क्या काम जो किसी की प्यास तक नहीं बुझा पाता, जिसके होते हुए भी पूरा संसार प्यासा रह जा रहा है। यानी वो कह रहे हैं कि हमें जिससे किसी का काम निपट जाए, जो किसी के काम आ जाए, वही इंपॉर्टेंट है, भले वो कितना भी छोटा हो कोई मतलब नहीं। लेकिन कोई कितना भी बड़ा हो और अगर उससे किसी का कोई काम ना हो, कोई वो किसी की सहायता ना करे, तो उसके बड़े होने का कोई मतलब नहीं रहता है। यह है इस दोहे का अर्थ। हम आगे बढ़ेंगे अगले दोहे की ओर। नाद रिझी तन देत मृग, नर धन हेत समेत, ते रहीम पशु से अधिक, रिझे हु कछु न देत। अब अगले दोहे में रहीम कुछ कह रहे हैं, उससे पहले हम उनके शब्दों को जान लेंगे। नाद यानी संगीत या धुन, जो हम कोई गाने का एक ट्यून होता है ना, उस, उसको कहते हैं नाद। रिझी यानी रिझ जाना, प्रसन्न हो जाना, ठीक है, मोहित हो जाना। तन यानी शरीर, मृग यानी देत मतलब देना और मृग मतलब हिरण।
नर, नर का मतलब पुरुष होता है, ठीक है। हेत, धन हेत समेत, अब सबको पता है कि एक पुरुष के लिए, एक मर्द के लिए उसका शरीर ही सब कुछ होता है, तो इसका मतलब भी यही है, मैं आगे बताता हूँ आपको। धन मतलब धन संपत्ति जो भी है, हेत समेत यानी सब कुछ, हेत मतलब होता है कल्याण हित, और समेत यानी सहित, यानी वो अपना कल्याण हित सहित सब कुछ अपना दे देता है, ठीक है। फिर आगे होता है ते रहीम, और फिर कहते हैं कि रहीम पशु से अधिक, यानी ते मतलब वे, और रहीम मतलब रहीम खुद को कह रहे हैं, पशु से अधिक यानी पशु से, एक जानवर से भी गए गुजरे, रिझे हूं कछु न देत, रिझे हूं मतलब रिझ कर भी, प्रसन्न होकर भी, कछु न देत, कछु यानी कुछ भी, न यानी नहीं, देत यानी देना, ठीक है। तो इसमें इस दोहे का अर्थ ये होता है कि रहीम हमें यह कहना चाह रहे हैं कि नाद रिझी तन देत मृग। हमने तानसेन के बारे में सुन रखा था कि जब वो अप, आ, गाता था तब जंगल के सारे जानवर भी, आदमी तो छोड़ दो, जंगल के जानवर भी उसके संगीत पर मंत्रमुग्ध होकर आकर उसके सामने बैठ जाते थे। तो कह रहे हैं कि एक घटना है तानसेन से जुड़ी हुई जिसमें वो उसके राजा द्वारा एक धोखा किया जाता है उसके साथ और उसको गाने के लिए कहा जाता है और वो गाता है, तब एक हिरण आता है और उस हिरण को दूसरे लोगों द्वारा मार दिया जाता है। एक पूरी एक कहानी है, आप इसके बारे में शायद जानते होंगे। तो उसी प्रसंग को जोड़ते हुए रहीम यहाँ कह रहे हैं कि एक जो हिरण है वह भी किसी की गुण को देखकर, किसी की क्रिया को देखकर, काम को देखकर मोहित हो जाता है। नरधन हित समेत, और वो अपना हित अहित सब कुछ दान कर देता। यानी जब वो तानसेन की आवाज सुनकर वह हिरण आता है और इतना मोहित हो जाता है कि लोग उसे मार देते हैं और उसको पता भी नहीं चलता है। यहाँ वो लिखा नहीं गया है, मैं आपको कहानी समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो जब तानसेन गाता है और सारे जानवर, जंगल के सारे जानवर आ जाते हैं, उसमें हिरण भी आ जाता है और हिरण को कई लोग मारना चाहते हैं, हिरण का शिकार करना चाहते हैं, जिसको बहुत दिन से कोशिश कर रहे होते हैं बट नहीं मार पाते हैं। तो एक छल करते हैं और तानसेन को गाना गाने को कहा जाता है। तानसेन को ये नहीं बताया जाता कि हिरण को मारना है, लेकिन उसको कहा जाता है कि गाना गाओ तुम, और तानसेन गाना गाता है बिना कुछ जाने समझे, वो गाना गा रहा होता है और उसके गाने सुनकर उस पर मंत्रमुग्ध होकर हिरण चला आता है जंगल से। इसलिए कहा गया कि एक किसी के गुण को देखकर एक हिरण भी अपना शरीर त्याग देता है, अपनी जान तक दे देता है। लेकिन कहते हैं कि ते रहीम पशु ते से अधिक। फिर कहते हैं कि लेकिन एक तो हिरण है, एक तो जानवर है जो किसी के गुण को देखकर अपना सब कुछ छोड़ देता है, अपना जीवन तक त्याग देता है। लेकिन रहीम कहते हैं कि लेकिन वे लोग जो किसी के गुण को देखकर प्रसन्न तो होते हैं, खुश तो होते हैं, कहते हैं कि हाँ उसमें बहुत अच्छा गुण है, वो ऐसा कर सकता है, वो ऐसा कर सकता है, वो कहते हैं, वो खुश भी होते हैं, लेकिन उसको कुछ देते नहीं है। तो कहते हैं कि ऐसे जो लोग हैं जो दूसरों के गुण को देखकर खुश तो होते हैं लेकिन उसको कुछ देते नहीं है, ऐसे लोग उस जानवर से भी गए गुजरे हैं, यानी उस हिरण से भी गए गुजरे हैं जो किसी के गाने को सुनकर, संगीत को सुनकर इतना मंत्रमुग्ध हो जाता है कि वो अपना प्राण तक त्याग देता है, उसे अपनी प्राण की भी चिंता नहीं रहती है, लेकिन उसके तुलना में वे लोग तो उससे भी एक उस जानवर से भी गए गुजरे हैं जो किसी के गुण को तो जानते हैं लेकिन उसके लिए कुछ करते नहीं है, उसको कुछ देते नहीं है। अब आप एक एग्जाम्पल ले सकते हैं। आप कई बार देखते हैं कि सड़क पर या कहीं हम जाते हैं तो कहीं देखते हैं कि रास्ते पर कुछ बच्चे कुछ करतब दिखा रहे होते हैं, कुछ सर्कस दिखा रहे होते हैं, तो देखते होंगे वो कुछ सर्कस दिखाते हैं, थोड़ी बहुत उछल कूद करते हैं, थोड़ी बहुत करतब दिखाते हैं और उसके बाद हमसे आते हैं पैसे मांगने। तो कुछ लोग देते हैं, कुछ लोग नहीं देते हैं, लेकिन जब वो करतब दिखा रहे होते हैं तो, तो सब कोई ताली बजाता है। जब वो अपने कभी देखते हैं ना, जैसे रस्सी पर बांस लेकर चलते हैं, कभी एक छोटे से लोहे के रिंग से अपनी पूरी बॉडी निकाल लेते हैं, दो दो लोग निकल जाते हैं, तो वही वाली घटना। तो उसमें क्या होता है, जब देखना, ध्यान देना कि जब वो करतब दिखा रहे होते हैं तो सब कोई खुश होता है, सब ताली बजाते हैं, कहते हैं हाँ हाँ ये तो कोई नहीं कर सकता, ये कितनी अच्छी बात है, इतने छोटे से बच्चे ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं। लेकिन जब वो पैसे मांगने आते हैं तो सभी नहीं देते हैं, कुछ लोग ही पैसे देते हैं। तो रहीम ऐसे लोगों की ही बात कर रहे हैं कि एक तौर तो एक जानवर है, एक हिरण है जो तानसेन की आवाज़ सुनकर यानी संगीत की धुन सुनकर अपना जान तक त्याग दिया, उसे अपनी जान की भी फिक्र नहीं रही, उसे पता था कि लोग मुझे मारना चाहते हैं, फिर भी वो वहाँ चला आता है उस संगीत को सुनते सुनते इतना मोहित हो जाता है। और दूसरी ओर वो लोग हैं जो दूसरों के गुण पर मोहित तो होते हैं, उनकी प्रशंसा तो करते हैं, लेकिन उनको कुछ देते नहीं है। तो रहीम कह रहे हैं कि ऐसे जो लोग हैं वो एकदम बेकार है, वो जानवर से भी बदतर है, ऐसे लोग जानवर के बराबर भी नहीं है। तो ये है इस दोहे का अर्थ। अब हम अगले दोहे की ओर जाएंगे। अगला दोहा कुछ इस प्रकार है। बिगड़ी बात बने नहीं लाख करो किन कोय, रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होए। फिर रहीम आगे एक दोहे में कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं। सबसे पहले उन शब्दों का प्रयोग जानते हैं कि उन शब्दों का अर्थ क्या है एक एक करके। तो कहते हैं कि बिगड़ी बात यानी बिगड़ी हुई बात, जो बात खराब हो गई है, जो कुछ हो गया हमसे गलतियां, बने नहीं यानी नहीं बनती है, वो सुधरती नहीं है। जब कुछ हम गलत कर देते हैं तो वो सुधरती नहीं है, वो सही नहीं, ठीक नहीं होता है, वो और ख़राब होते जाता है। लाख करो, लाख करो यानी लाखों, लाख यानी लाखों, जैसे कि एग्जाम्पल दे रहे हैं। करो किन कोय, करो किन कोय का अर्थ होता है कोई कुछ भी क्यों ना करे, यानी वो चाहे कितना भी कोशिश कर ले, एक बार जो बात बिगड़ जाती है वो बनती नहीं है, रहीम ऐसा कह रहे हैं। फाटे, फिर कहते हैं रहीमन यानी रहीम फाटे दूध को, यानी एक फटे हुए दूध को माथे, मथे यानी मथना। जैसे आप घी बनाने की पूरी प्रोसेस को देखे होंगे, दही से जो ऊपर का जो छाली होता है, ऊपर का जो पोर्शन होता है उसको जमा किया जाता है, फिर उसको मथा जाता है, ठीक है, उसको मिलाया जाता है और मिलाने पे उसमें जो घी निकलता है उसको हम निकाल कर रख लेते हैं। तो वही कह रहे हैं कि फटे दूध को, यानी दूध जब फट जाता है तो वो किसी काम का नहीं है, उसको तुम अब जितना भी मथोगे ना, जितना भी मिलाओगे तो ना माखन होए, उससे माखन यानी मक्खन तो नहीं निकलेगा। हम दूध को जमाते हैं, दूध गर्म करते हैं तो ऊपर देखते हो छाली निकलता है ना, ऊपर का जो लेयर होता है उसको हम जमा करते हैं और उसको मथने पर उससे मक्खन निकलता है। लेकिन जब दूध फट जाए तो उसको तुम जितना भी मथ लो उससे मक्खन नहीं निकलता है। तो रहीम भी हमें ये बताना चाह रहे हैं इस दोहे में, रहीम दास जी ये कहना चाह रहे हैं कि अगर हमसे कुछ गलती हो जाती है, हमसे कोई बात बिगड़ जाती है तो वो ठीक नहीं हो सकता, चाहे उसके लिए हम कितनी भी कोशिश क्यों ना करें। रहीम कह रहे हैं कि हमसे जो गलती हो जाती है वो कभी ठीक नहीं हो सकता, उसके लिए हम चाहे जितनी भी कोशिश कर ले, लाखों कोशिश कर ले, हज़ार बार लाख बार कोशिश कर ले, लेकिन वो ठीक नहीं होती है। फिर वो एक एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं कि ठीक जिस प्रकार अगर दूध फट जाता है तो उसको हम जितना भी चाहे मिला लें, जितना दिन मिला लें, जितने देर तक मिला लें, उससे मक्खन नहीं निकलता। ठीक उसी प्रकार हमसे अगर कुछ गलत हो जाता है तो वो ठीक नहीं होता। यानी वो कहना चाह रहे हैं कि हमें कुछ गलत नहीं होने देना चाहिए या खुद गलत नहीं करना चाहिए, हमें बहुत बच संभल कर रहना चाहिए। इसलिए वो कह रहे हैं कि अगर कोई चीज़ हमसे बिगड़ जाती है, कोई चीज़ ख़राब हो जाता है तो वो ठीक नहीं होता है, उसके लिए हम चाहे जितनी भी कोशिश क्यों ना कर लें। और उसके लिए एग्जाम्पल भी देते हैं और जिसमें कहते हैं कि ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार जब दूध फट जाता है तो उसको हम चाहे जितनी कोशिश कर ले उससे मक्खन नहीं निकल सकता, उसी प्रकार हमसे अगर कोई बात ख़राब हो जाती है, कुछ बात बिगड़ जाती है तो वो ठीक नहीं होता। यानी हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि हमसे कोई गलती ना हो जाए, हमसे कुछ ख़राब ना हो जाए। तो यह है इस दोहे का अर्थ। हम आगे की ओर बढ़ेंगे और अगला और लास्ट तीन दोहे हैं उसको भी जानेंगे। अगला दोहा है, रहीमन देखी बड़ेन को लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तरवारी। अब इसमें कुछ शब्द हैं, रहीमन यानी रहीम, देखी यानी देखकर, बड़ेन यानी बड़ों को, को का मतलब वही को है, लघु न दीजिए डारी, लघु यानी छोटे, ना मतलब नहीं, दीजिए मतलब देना, डारी मतलब अनदेखा करना, ठीक है ना, अनदेखा करना या त्यागना भी हो सकता है। फिर जहाँ मतलब जहाँ, सेम मीनिंग है। काम इसका मतलब भी वही है, आवे यानी आना, सुई, सुई मतलब निडल, कहा करे तरवारी, कहा मतलब कहाँ ही है, ठीक है, करे यानी करना, तरवारी यानी तलवार, ठीक है। यानी इस दोहे में रहीम ये कहना चाह रहे हैं कि रहीमन देखी बड़ेन को, रहीम कह रहे हैं कि बड़ों को देखकर कभी भी छोटे को त्यागो मत, लघु न दीजिए डारी। जो छोटे हैं उनको त्यागो मत, उनकी निंदा मत करो, उनका अपमान मत करो। जहां काम आवे सुई, कहाँ करे तलवारी। जहां सुई का काम होता है वहां तलवार सुई का काम नहीं कर पाता, यानी जहां सुई का काम होता है वहां सुई ही उसका काम कर पाता है, तलवार आकर नहीं कर पाता है। तो ये तो हुआ सिंपल मीनिंग। अब इसमें रहीम क्या समझाना चाहते हैं हमें? रहीम हमें यह समझाना चाह रहे हैं कि जैसे हमारे समाज में क्या होता है कि हम जो ऊंचे पोस्ट पर हैं, जो अमीर लोग हैं, जो बड़े लोग हैं, उनकी हम प्रशंसा करते हैं, उनका हमेशा मान सम्मान करते हैं। लेकिन जैसे हमें किसी ऐसे लोगों से दोस्ती हो जाती है तो हम क्या करते हैं, हमारे सामने जो गरीब लोग हैं, जो छोटे पोस्ट पर हैं, उनके हम उनसे हम बात भी नहीं करते, उनसे हम मान सम्मान भी नहीं करते उनका। तो रहीम हमें यह समझा रहे हैं कि ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। किसी भी बड़े आदमी को देखने के बाद, बड़े आदमी से जान पहचान हो जाने के बाद छोटे को हमें त्यागना नहीं चाहिए, उसे छोड़ना नहीं चाहिए, बल्कि उसका भी उतना ही सम्मान करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तलवारी, यानी जहाँ सुई का काम होगा वहाँ तलवार नहीं आएगा। यानी जो काम वो छोटे लोग के के बस का है वो काम बड़े लोग तुम्हारे लिए नहीं करेंगे। यानी वो कह रहे हैं कि हर चीज़ का अपना अपना एक इम्पोर्टेंस होता है और उस इम्पोर्टेंस के हिसाब से हमें सबका सम्मान करना चाहिए। यानी वो कह रहे हैं कि बड़े लोगों से दोस्ती हो जाने पर, बड़े लोगों के मिल जाने पर हमें छोटों को नहीं छोड़ना चाहिए, उनका भी उतना ही सम्मान करना चाहिए, क्योंकि जो काम जिसके बस का है वही कर पाएगा। जो काम छोटे लोगों का है वो छोटे ही कर पाएंगे और जो काम बड़े लोगों का है वो बड़े ही कर पाएंगे, कोई किसी और का काम नहीं करके दे सकता। इसलिए वो कह रहे हैं कि हमें किसी का भी अपमान नहीं करना चाहिए, हमें सबका सम्मान करना चाहिए। चाहे हमारी दोस्ती बड़े से हो जाए तो हमें छोटों को नहीं भूलना चाहिए। ये चीज़ें वो बताने की कोशिश कर रहे हैं। हम अब तक ध्यान दे रहे हैं कि उन्हों उनके हमने जितने दोहे पढ़े उसमें सारे नीति नियम, समाज से संबंधित नीति नियम की बात हो रही है। हम समाज में ये हमारे जीवन में घटित होता है, ये प्रैक्टिकल है कि हम हर कोई जीवन में बड़े बड़े लोगों से दोस्ती करना चाहता है, छोटों से दोस्ती नहीं करना चाहता है। बड़े लोगों से अगर दोस्ती हो जाती है तो हम छोटों के सामने नहीं जाते, छोटों से बात नहीं करते हैं, गरीब लोगों से बात नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा अपमान हो जाएगा, हमारा क्या कहते हैं उसको कि हमारा रेपुटेशन डाउन हो जाएगा। लेकिन ऐसा तो होता नहीं है, हम अगर किसी गरीब से बात कर लेंगे तो कौन सा रेपुटेशन डाउन हो जाएगा। तो रहीम हमें यह समझाना चाह रहे हैं कि बड़े लोगों से दोस्ती करो, कोई बात नहीं है, दोस्ती कर सकते हैं, लेकिन ये हमेशा याद रखना कि हर चीज़ का अपना अपना महत्व होता है। जिस प्रकार सुई का काम तलवार नहीं कर सकता, उसी प्रकार वो जो छोटे लोग जो काम कर सकते वो बड़े लोग नहीं कर सकते, और जो काम बड़े कर सकते वो छोटे भी नहीं कर सकते। यानी वो कह रहे हैं कि हर किसी का सम्मान करो, हर किसी के साथ अपना दोस्ती रखो, हर किसी के साथ अपना रिलेशन अच्छा रखो। ठीक है, अगला दोहा है, रहीमन निज संपत्ति बिना को न विपत्ति सहाय, बिनु पानी ज्यों जलज को ना ही रवि सके बचाए। फिर अगला दोहा है जिसमें कुछ शब्द हैं। रहीमन यानी रहीम, निज यानी खुद का, संपत्ति यानी समझ रहे हो संपत्ति वेल्थ, बिना यानी उसके बिना, को मतलब कोई, ना मतलब नहीं, विपत्ति यानी समस्या, सहाय यानी सहायता करने वाला, बिनु यानी बिना, पानी यानी समझ गए पानी जल, ज्यों जैसे, जलज को, जलज यानी कमल को, जलज किसको कहते हैं, जलज जल से जन्म लेने वाला, तो जल से जन्म लेने वाला किसको कहते हैं हम, कमल फूल के लिए भी कहा जाता है। ये कमल फूल का पर्यायवाची शब्द है। जिस बिनु पानी यानी बिना पानी के, जिस प्रकार जलज को यानी कमल को, नहीं मतलब नहीं, सेम है उसका मीनिंग कुछ नहीं है, वही होगा। रवि का मतलब सूरज, सके यानी सकना और बचा यानी बचाना। तो ये है शब्दों का अर्थ। अब हम इसके मीनिंग को समझते हैं। रहीम कहते हैं कि रहीमन निज संपत्ति बिना, रहीम कह रहे हैं कि अपनी संपत्ति के अलावे, हमारा जो अपना जो संपत्ति होता है ना, उसके अलावे मुसीबत या दुख दर्द में कोई दूसरा सहायक नहीं होता है। यानी हम पर कोई अगर समस्या होती है तो केवल अपने ही काम आते हैं, उसके अलावे चाहे तुम जितने यार दोस्त बनाकर रखो वो तुम्हारे काम नहीं आते हैं। यानी अपनी संपत्ति ही हमारे दुख दर्द के समय में काम आता है, दूसरे नहीं आते हैं। संकट के समय अपना संचित धन ही काम आता है। यानी वो कह रहे हैं कि जब दुख आता है तो हमारे पास जो चीज़ें हैं ना वही हमारे काम आता है, दूसरा कुछ नहीं आता है। फिर वो कह रहे हैं, एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार बिना पानी के, अगर पानी ना हो, पानी सारा खत्म हो जाए, तो सूरज भी एक कमल को नहीं बचा पाता है। बल्कि हम सबको पता है कि एक पेड़ पौधे को बड़े होने के लिए, उसका जीवित रहने के लिए सूरज भी की रोशनी भी ज़रूरत है और पानी की भी ज़रूरत है। दोनों में से अगर एक चला जाए तो फिर वो पौधा मर जाता है। अगर कमल फूल में खाली पानी ही पानी भरा हो और सूरज की रोशनी न मिले तो भी वो सड़ जाएगा, गल जाएगा। और अगर पानी समाप्त हो जाए और केवल सूरज की रोशनी मिले तो भी वो मुरझा जाएगा। यानी दोनों ही हालत में मरना है, यानी उसे दोनों की ज़रूरत है। ठीक है, उसी प्रकार रहीम हमें यह समझाना चाह रहे हैं इस एग्जाम्पल के हिसाब से कि हमें हमेशा अपने जीवन में अपने खराब समय के लिए, यानी कभी दुख आ जाए उसके लिए हमेशा रेडी रहना चाहिए। हमारे पास हमेशा अपने कुछ सेविंग्स रखनी चाहिए, हमेशा अपने कुछ अच्छी चीज़ें अपने पास रखनी चाहिए, कुछ बचा कर रखना चाहिए अपने जीवन में, जो हमें हमारी विपत्ति के समय हमारे लिए सहायक बने। क्योंकि जब हम पर जब विपत्ति आती है तो केवल हमें हमारा अपना चीज़ ही हमारे काम आता है, वो चाहे रिश्तेदार हो, चाहे अपने पैसे हो, अपनी संपत्ति हो, वही हमारे काम आता है, कोई और काम नहीं आता है, दूसरे कोई हमारे काम नहीं आते हैं। ठीक है ना। यानी रहीम ये कहना चाह रहे हैं कि जिस प्रकार बिना पानी के सूरज भी कमल को नहीं बचा पाता है, उसी प्रकार अगर हमारे पास अपना कुछ बचाया हुआ सेविंग्स नहीं है, संपत्ति नहीं है बचाया हुआ, तो हमारा सहायता और कोई भी नहीं कर सकता है।
यानी रहीम ये कह रहे हैं कि हमें अपने जीवन में बुरे समय के लिए, जब हमारा समय अच्छा चल रहा हो उस समय हमें कुछ चीज़ें, धन संपत्ति कुछ बचा कर रखनी चाहिए, जिससे कि हम अपने जब जीवन में कुछ गलत समय आए, विपत्ति आए, समस्या आए, तो उस समय अपनी सहायता उन्हीं संपत्ति से कर सके, हम उन समस्याओं को दूर कर सके। ठीक है, तो यह है इस दोहे का अर्थ। अगला दोहा है, रहीमन पानी राखिए, बिनु पानी सब सुन, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चुन। अब इस दोहे को ध्यान से समझना होगा। इसमें देखिए रहीमन का अर्थ है रहीम, पानी राखिए। अब इसमें देखिए आप पूरे दोहे में कई सारे पानी आए हैं, ठीक है ना, तीन बार पानी शब्द का प्रयोग है, लेकिन तीनों पानी का अर्थ अलग अलग है, ठीक है। तो रहीमन पानी राखिए, तो पहला जो पानी है उसका मतलब है सम्मान, ठीक है। बिनु पानी सब सुन, और बिना पानी का यानी बिना सम्मान का, बिना इज्जत का सब कुछ सूना हो जाता है। सूना समझ रहे, मतलब आपके जीवन में अगर इज्जत चली जाए तो आपका जीवन कैसा हो जाएगा, बेकार सा हो जाएगा ना, तो उसको सूना कहते हैं। पानी गए न उबरे मोती मानुष चुन, और फिर कहते हैं कि पानी गए न उबरे मोती मानुष चुन। तो इस दोहे का अर्थ क्या है? इस दोहे में रहीम हमें यह समझाना चाह रहे हैं कि पानी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। अब यहाँ तीनों पानी का अर्थ समझिए। एक पानी का अर्थ है चमक, दूसरे पानी का अर्थ है सम्मान, इज्जत, और तीसरे पानी का अर्थ है जल। इसका मतलब सिंपल वाला जो मीनिंग होता है जल। तो देखिए पहले लाइन में क्या कह रहे हैं, रहीमन पानी राखिए, अपनी जो चमक है उसको हमेशा बनाए रखिए, ठीक है। आपके अंदर जो क्वालिटीज है उसको हमेशा बनाए रखिए। बिनु पानी सब सुन, और बिना पानी के यानी बिना इज्जत के सब कुछ सूना लगता है, ठीक है। फिर कहते हैं पानी गए न उबरे। इस आखिरी दोहे का अर्थ है पानी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, पानी महत्वपूर्ण चीज है, इसे हमेशा संचित करके रखना चाहिए, इसे हमेशा बचा कर रखना चाहिए, ठीक है ना। वो यही कह रहे हैं कि इस दोहे के माध्यम से कि पानी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, उसे हमेशा बचा कर रखना चाहिए हमें, क्योंकि अगर पानी समाप्त हो जाता है तो मोती, मनुष्य और आटे का महत्व भी समाप्त हो जाता है। अब मैंने पहले ही तीन पानी का अर्थ बता दिया है, तो उसमें ये बता रहे हैं कि हमें हमेशा पानी को बचा कर रखना चाहिए, यानी हमें हमेशा चमक, इज्जत और जल, इन तीनों चीज़ों को बचा कर रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ये समाप्त हो गए तो मनुष्य का, मोती का और आटे का भी महत्व खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मोती, हम जो सागर में जो मोती मिलता है हमें, तो उस मोती की वैल्यू तभी तक होती है जब तक वो चमकदार होता है। अगर उसकी जो साइन, साइन है वो अगर चला जाए तो उस मोती का कोई वैल्यू नहीं होता है। इसलिए वो कह रहे हैं कि पानी को हमें बचा कर रखना चाहिए, यानी उसके साइन को बचाना होगा। अगर साइन चला गया, अगर चमक चली गई तो मोती का कोई वैल्यू नहीं है। ठीक उसी प्रकार हमें अपने जीवन में इज्जत को बचा कर रखना चाहिए, कभी भी अपना ऐसा कोई गलती नहीं करे जिससे हमारी इज्जत चली जाए, जिससे हमारा अपमान हो। तो कह रहे हैं कि अगर इज्जत चली जाए तो फिर मनुष्य का जीवन बर्बाद हो जाता है। और तीसरे में आता है पानी, हमें पानी का भी बचाना चाहिए क्योंकि पानी अगर ख़त्म हो गया तो आटा, पानी से जिसको हम सानते हैं रोटी बनाने के लिए या कुछ भी बनाने के लिए, तो अगर पानी ख़त्म हो गया तो वो आटा भी नहीं सान पाएंगे। यानी वो कह रहे हैं कि पानी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और उसको हमेशा बचाना चाहिए, क्योंकि अगर वो गया तो हम ना तो मोती की वैल्यू रह जाएगी, ना मनुष्य का वैल्यू रह जाएगा और ना ही आटा गूंथ पाएंगे, यानी आटे का वैल्यू भी ख़त्म हो जाएगा। इस प्रकार हमें हमेशा पानी को बचा कर रखना चाहिए, यानी हमें हमेशा अपनी चमक को, अपने इज्जत को और पानी को, इन तीनों को बचा कर रखना चाहिए, ठीक है। इसका कभी भी बर्बाद नहीं करना चाहिए। आप समझ रहे हैं इस पानी में क्या अर्थ है? पानी के तीन अर्थ है, यानी वो कह रहे हैं कि उन तीनों चीज़ों को हमेशा बचा कर रखनी चाहिए, अपनी चमक को बचा कर रखनी चाहिए, अपनी इज्जत को बचा कर रखनी चाहिए और हमारे जीवन में जो नॉर्मल पानी है उसको भी बचाना चाहिए। आज हम जो सेव वाटर सेव अर्थ का स्लोगन देते हैं, ये चीज़ रहीम सोचो कितना समय पहले ही वो ये बात कह गए हैं कि हमें पानी को बचाना चाहिए और उसके साथ दो और चीज़ों को बचाने की बात कह गए हैं, जिसमें हमें चमक और इज्जत की बात कर रहे हैं कि हमें उसको भी बचाना चाहिए। तो ये है इस प्रकार से पूरा दोहे का अर्थ। वीडियो थोड़ी सी लंबी है, लेकिन आप आराम से जब जब टाइम मिले तब तब आप इसे देखते रहें। हर एक दोहे में, हर एक दोहे का, हर एक दोहे में प्रयुक्त हुए शब्दों का अर्थ यहाँ दिया गया है। आप समझिए, जहाँ कुछ समझ में ना आए नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। अगर कोई शब्द छूट गया है तो वो भी नीचे बता दीजिए, मैं उसका अर्थ बता दूंगा। और मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।